Welcome to my channel. आज हम बनाने जा रहे हैं खट्टी मीठी अमरूद की चटनी। ये चटनी किसी के भी साथ खाई जा सकती है और खाने में ये बहुत टेस्टी लगती है। इसके लिए हमने दो पके हुए बड़े अमरूद लिए हैं और इसको हमने अच्छी तरह से धोकर और छोटे-छोटे टुकड़ों में काट लिया है और इसके बीजों को हमने अलग निकाल कर रख दिया। और इसमें डालने के लिए हमने लिए हैं थोड़ी सी अदरक, हरी मिर्च, काली मिर्च, आधा नींबू और भुना हुआ जीरा, थोड़ी सी हरी धनिया। हरी धनिया को साफ़ कर धोकर हमने उसे काट लिया है और नींबू को हमने निचोड़ कर उसका रस निकाल लिया है और काला नमक और सफ़ेद नमक टेस्ट के अनुसार। अगर आपको नींबू का रस नहीं डालना है तो आप अमचूर पाउडर भी डाल सकते हैं और अगर आपको खट्टा पसंद नहीं है तो आप इसे हटा भी सकते हैं। ये आपके टेस्ट के ऊपर निर्भर करता है कि आपको क्या डालना है। अब इन सारी चीज़ों को हमने एक मिक्सी के जार में डाल दिया है। धनिया, मिर्च, काली मिर्च, जीरा, नींबू का रस, काला नमक और सफ़ेद नमक। अब इन सबको हम डालकर अगर ज़रूरत पड़े तो थोड़ा सा पानी भी ऐड कर दें, नहीं तो वैसे ऐसे ही पिस जाती है ये। और इन सबको हमें बारीक पीस लेना है। देखिए चटनी हमारी बनकर तैयार हो गई है। इसे आप पूड़ी के साथ, पराठे के साथ, किसी के भी साथ खा सकते हैं। ये बहुत ही टेस्टी लगती है। अगर आपको ये रेसिपी हमारी पसंद आए तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।